राजस्थान में अशोक गहलोत की चुनावी गारंटियां और नए जिलों की घोषणा, ये दोनों ही खूब चर्चा बटोरती दिखाई पड़ी। चुनाव से पहले भी और चुनाव के बाद भी ये चर्चा आम है। चुनावी गारंटियों से पहले अशोक गहलोत सरकार ने राजस्थान में सत्रह नए जिले बना दिए। उस वक्त इसे मास्टर स्ट्रोक कहा गया। कहा गया कि गारंटी और इन नए जिलों के ऐलान के साथ ही बड़ा गेम खेल गए हैं अशोक गहलोत। लेकिन इनमें आने वाली पचास में से तेईस सीटों पर वोटिंग परसेंटेज बहुत कम हुआ। चुनाव नतीजे बताएंगे कि दरअसल फैसला कैसा है, लेकिन फिर भी जो एनालिसिस जो राजनीतिक जानकार मीडिया रिपोर्ट्स कर रही है वो ये बता रही है कि सत्रह जिले जो घोषित हुए उसमें से पचास से पचास में से तेईस चौबीस सीटों पर बहुत कम वोटिंग हुई है, जिसका नतीजा हो सकता हो अशोक गहलोत को नुकसान पहुंचा सके। हालांकि ये पता चलेगा तीन दिसंबर को। आइए जरा आपको ये बता देते हैं कि क्या नए जिलों के दाव से Congress को कोई फायदा होगा या नहीं। हालांकि इसका पूरा एनालिसिस स्पष्ट तौर पर तीन दिसंबर को हो पाएगा जब राजस्थान चुनाव के परिणाम आएंगे। लेकिन जिस तरीके से मीडिया रिपोर्ट्स में और राजनीतिक विश्लेषकों का आकलन है वो ये कहता है कि परसेंटेज वोट परसेंटेज इन जिलों में बहुत कम आए हैं जिन्हें नए जिला घोषित किया गया है उन सीटों पर, तो निश्चित तौर पर इसका बहुत ज्यादा असर शायद अशोक गहलोत को न मिले। फिर भी एक छोटी सी रिपोर्ट हमने तैयार की है राजनीतिक विश्लेषकों के आकलन के आधार पर। राजस्थान में चुनाव संपन्न होने के बाद से नए जिलों में वोटिंग पैटर्न किस तरह का रहा है, इस पर बहुत लोगों की नजरें थी। जो नए जिले गठित किए गए उनमें से पचास विधानसभा सीटें आती हैं, यानी सत्रह नए जिले घोषित हुए थे जिसमें कि पचास विधानसभा सीटें कवर होती हैं। मतदान प्रतिशत की बात करें तो इनमें से तेईस पर पिछले चुनाव की तुलना में भी बहुत कम वोट पड़े, जबकि इनमें कई ऐसी सीटें थीं जिनका कि जिला मुख्यालयों में भी अच्छा वो है, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ वोटिंग परसेंटेज वैसे नहीं नजर आए। ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि Congress जिस घोषणा को गेम चेंजर मान रही थी, क्या उसका फायदा उसे नहीं मिल रहा है? आपको बता दें कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बजट पर हुई चर्चा के जवाब में कहा था कि राजस्थान में नए जिलों के गठन की घोषणा की थी, लेकिन अब जयपुर और जोधपुर के बंटवारे से बनने वाले जिले बाद में समाप्त कर दिए गए। इसलिए जो पहले नोटिफिकेशन उन्नीस जिलों का आया था वो बाद में नए सत्रह जिलों के नोटिफिकेशन के साथ सामने आया। राजनीतिक जानकार गहलोत के इस फैसले को आगामी चुनाव से जोड़कर देख रहे थे, क्योंकि मामला भी वैसा ही था। चुनाव से ठीक पहले उन्होंने सत्रह जिले घोषित किए। राजनीतिक विश्लेषकों का यह भी मानना था कि Congress पार्टी ने इस कदम के जरिए अलग जिले की मांग कर रहे लोगों का समर्थन पाने के लिए यह स्टैंड चला है। उनके इस फैसले के बाद अगर Congress पार्टी की सरकार फिर से राजस्थान में बनती है तो इसका पूरा श्रेय वो ले जा सकते हैं इस विषय के साथ। इसमें इन सत्रह जिलों का जो ऐलान है उसका योगदान अहम माना जाएगा, ऐसा सोचकर Congress ने यह स्टैंड लिया था।
राजस्थान में यह पहला मौका था जब एक साथ इतने जिले घोषित किए गए थे, वो भी चुनाव से ठीक पहले। सियासी जोड़भाग ये बता रहे हैं कि जिलों की घोषणा के जरिए Congress एक चौथाई राजस्थान को प्रभावित कर रही थी। जिलों के ऐलान के बाद Congress ने इसे जोरों शोर से प्रचारित भी किया। जिलों के प्रभाव क्षेत्र में आने वाली सीटों पर बंपर वोटिंग की उम्मीद थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ऐसे में उम्मीद यह भी थी कि कम से कम इन सीटों पर लोग नए जिले बनने की खुशी में वोटिंग करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। Congress की उम्मीदों वाली ये जो कहानी थी ये पूरी तरह से टूट गई। निमका थाना, फलौदी, कोटपुतली जिला मुख्यालय बनाए गए, लेकिन यहां भी वोटिंग का प्रतिशत बहुत कम रहा, खासतौर से पिछले चुनाव की तुलना में। आपको बता दें कि नए जिलों की घोषणा शुरू होने से ही विवाद शुरू हो गया था। कई जगह Congress के ही नेता इसका विरोध करते दिखाई पड़ रहे थे। वजह थी कि कई तहसीलें जो थी वो नए जिलों में शामिल होना नहीं चाहती थी। जैसे कि एक बहुत चर्चा में आई जैतारण की पाली, इस सीट पर जमकर विरोध हुआ। जयपुर और जोधपुर जिले को शहर और ग्रामीण के रूप में अलग अलग जिलों में बांटने पर इतना ज्यादा विरोध हुआ कि वो खबरें बन गई। अनूपगढ़ जिले में शामिल की गई खाजूवाला तहसील को वापस बीकानेर में डाल दिया गया। डिडवाना कुचामन जिले की शामिल डिडवाना को अलग से जिला बनाने की घोषणा करनी पड़ी। हालांकि ये सारी घोषणाएं आचार संहिता से दो दिन पहले लगी, जिसका कि नोटिफिकेशन जारी नहीं हो पाया था। देखिए, ये चूंकि चुनाव से ठीक पहले ये सारी कवायद हुई थी, इसलिए इसे चुनाव से जोड़कर देखा गया। राजनीतिक विश्लेषक ये मानते हैं कि Congress ये समझ रही थी कि अगर ये स्टैंड उसका आ, सही जगह लग गया तो इसे बताया जाएगा कि गारंटी और नए जिलों की घोषणाओं के साथ ही Congress दोबारा वापसी कर रही है। लेकिन जिस तरीके से वोटिंग परसेंटेज आए हैं वो Congress की उम्मीदों के ठीक उलट दिखाई पड़ते हैं। प्रशासन और तंत्र को समझने वाले लोग भी कहते हैं कि किसी भी राज्य में नया जिला बनाने से सरकारें बचती हैं, क्योंकि सरकार नया जिला बनाने के लिए जनसंख्या घनत्व को आधार मानती है। नए लोकसभा और विधानसभा क्षेत्र में इसी आधार पर जिलों को घोषित किया जाता है। राज्य सरकार को नया जिला बनाने पर बड़ा खर्चा भी उठाना पड़ता है, क्योंकि सारी मदें उस हिसाब से बांटी जाती हैं। जब वो जिला बन जाएगा तो उसे उस जिले के हिसाब से उसका खर्च देना होता है। इससे विपक्षी दलों को फायदा मिलता है। लेकिन अब की बार की सरकारें खुद नए जिले बनाकर विकास का वादा कर रही हैं, चुनाव में लाभ लेना चाहती हैं। नए जिले बनाने का एक तरह से सरकार को नुकसान होता है, ऐसा प्रशासन और तंत्र के जानकार कहते हैं। गांव से लेकर राजधानी दिल्ली तक के सभी दस्तावेजों को उन्हें अपडेट करना पड़ता है, जो कि लाजमी है। अगर आप किसी गांव को जिले के उसमें घोषित करेंगे तो निश्चित तौर पर पेपर वर्क बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, सीमांकन करना होता है, प्रशासनिक अधिकारी कार्यालय की व्यवस्था करनी होती है। इन सब के अलावा सरकारी भवनों में नए जिले के साथ तहसील में आ, जो खर्च होते हैं वो सब ऐड हो जाते हैं। यानी ये एक तरीके से जो चलती फिरती सरकार है उसके लिए नुकसान ही होता है। लेकिन फिर भी चुनावी माहौल में इसे भी एक स्टंट बताया जाता है, चुनावी स्टंट। राजस्थान में तीन दशकों में हर बार सरकार की अदला बदली का खेल होता रहा है। अदला बदली से संदर्भ है कि एक रवायत है, एक बार Congress एक बार BJP. अशोक गहलोत की इस बार पूरी कोशिश है कि वो इस परंपरा पर विराम लगा दें। शायद इसलिए भी गहलोत कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते थे, इसलिए उन्होंने लोक लुभावन वादे के साथ साथ इन तमाम जिलों की घोषणा की थी। लेकिन जिस तरह से इन जिलों में आने वाली सीटों पर वोटिंग हुई है, मतदान का प्रतिशत जितना कम रहा है, उससे ऐसा लगता है कि ये जो दाव अशोक गहलोत ने खेला था वो शायद ठीक निशाने पर लगा नहीं है। हालांकि इसकी पुष्टि होगी तीन तारीख को जब चुनाव परिणाम आएंगे, और परिणाम के लिए आपको देखना है Amar Ujala.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।